बता दें, उपचुनाव को लेकर बड़ी जानकारी मिल रही है कि मतदान यहाँ पर जारी है। नौ बजे तक करीब चौबीस हजार लोगों ने अपने मत का इस्तेमाल किया है। चौबीस हजार लोगों ने Vote डाला है। नौ बजे तक करीब तेरह फीसदी मतदान हुआ है। बड़ी अपडेट ऐलनाबाद उपचुनाव से ये सामने आ रही है। नौ बजे तक यहाँ पर चौबीस हजार लोगों ने अपने मत का इस्तेमाल किया है और करीब तेरह फीसदी मतदान अब तक यहाँ पर नौ बजे तक हुआ है। तो जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे ये Vote परसेंट आगे बढ़ती जाएगी, Vote प्रतिशत आगे बढ़ता जाएगा। फिलहाल नौ बजे तक का Vote प्रतिशत सामने आ रहा है। तेरह फीसदी मतदान अभी तक हुआ है और चौबीस हजार लोगों ने अपने मत का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर एक लाख छियासी हजार चार सौ बारह वोटर यहाँ पर है जो आज अपने मत का इस्तेमाल करने वाले हैं। और इस पर ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी शमशेर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। शमशेर जी, क्या अपडेट मिल पा रही है? नौ बजे तक का Vote प्रतिशत कहा जा रहा है कि तेरह प्रतिशत अब तक हुआ है और ये जानना चाहेंगे कि अब तक यहाँ पर सभी स्टेशन पर सुचारू रूप से मतदान प्रक्रिया चल रही है।
आ, बिल्कुल देखिए प्रीति सबसे पहले तो हमारे दर्शकों को हम ये बता दें कि इस वक्त हमारी टीम जो लगातार khabar Fast की लठ गाडके की टीम जो है अलग अलग गांव का दौरा कर रही है और इसमें इस वक्त रूपाणा खुर्द गांव में हम पहुंचे हैं।
हम्म।
इस गांव को लेकर मैं बता दूं कि लगभग 1800 के आसपास जो है यहाँ पर Vote है, Vote की संख्या है, लोग अब मतदान कर रहे हैं।
हम्म।
आपने कहा कि लगभग तेरह फीसदी के आसपास Vote, हाँ सुबह नौ बजे तक के अपडेट की बात करें तो लगभग इतना फीसदी Vote यहाँ पर पड़ा, लगभग चौबीस हजार लोगों ने Vote किया है।
हम्म।
लेकिन इसके पीछे Vote परसेंटेज की बात करें तो कुल मिलाकर इसको ठीक कहा जाएगा, क्योंकि मैं देखिए दो तीन तस्वीरें देख पा रहा हूं। कुछ लोग जो है पहले Vote डालकर खेत में जाना चाहते हैं, तो सुबह सुबह एक घंटे जल्दबाजी देखने को मिली, लोग अच्छी खासी तादाद में पहुंचे।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद थोड़ा सा कुछ गांव में ऐसा भी नजर आया कि लोग कम संख्या में Vote डालने पहुंचे। कुछ लोग खेतों में काम करने चले गए, कुछ लोग खेतों में काम करने जाना चाहते हैं और कुछ लोग खेत में काम करके आकर Vote डालना चाहते हैं। ये बहुत बड़ा एक फैक्टर है।
हम्म।
यहाँ पर ज्यादातर खेती किसानी के लोग हैं और वो अपना काम खत्म करके या फिर अपना Vote डाल के काम करने के लिए जाना चाहते हैं। तो उस वजह से Vote परसेंटेज की बात करें तो लगभग ये ठीक ठाक जो है परसेंटेज इसको कहा जाएगा। पर दोपहर बाद या शाम को तीन चार बजे के आसपास जो है बड़ी तादाद में लोगों का पोलिंग बूथ पर जुटना ऐसा संभव माना जा रहा है, क्योंकि लोग खेत में जाएंगे, खेत में आने के बाद कुछ काम खत्म करके अपनी जो आ, हम कपास की बात करें या फिर नरमे की चुगाई करने के बाद लोग घर पहुंच रहे हैं। तो ज्यादातर लोगों का सुबह से यही कहना है कि भाई खेत में काम करने जाना इसलिए Vote डालने आ रहे हैं। तो ये परसेंटेज ठीक है, लेकिन इसका आंकड़ा जो है शाम तक ऐसा माना जा रहा है कि सत्तर फीसदी के आसपास ये Vote परसेंटेज हो सकता है, इससे ज्यादा भी हो सकता है अगर लोग जो है अपना काम छोड़कर Vote डालने आते हैं। तो एक बहुत आप और बात आपको बताऊंगा मैं, सभी पॉलिटिकल पार्टीज के जो लोग हैं, कार्यकर्ता जो हैं, वो अपने साथ लोगों को लेकर आ रहे हैं।
हम्म।
मैं रिंकू को थोड़े से आगे चल के यहाँ की तस्वीर हम दिखाएंगे आपको। वो जो लोग हैं अपनी अपनी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो लोगों को अपने साथ लेकर जो है बूथ पर पहुंच रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो पोलिंग बूथ पर तादाद की बात करें तो बहुत ज्यादा नजर नहीं आ रही है। इसका कारण यही है कि लोग सुबह कुछ वोट करके खेत में काम करने चले गए, अब थोड़ा काम करने के बाद वापस लौटेंगे। उनसे बातचीत हम करेंगे, बातचीत करना चाहते हैं लोगों से, उनका कहना क्या है इस वोट को लेकर। भाई साहब आपसे बात करेंगे, इस वक्त जो वोट पोलिंग की बात करें तो बहुत ज्यादा नहीं हुई है, इसके पीछे क्या कारण आप देखते हैं?
ये कुछ तो जी किसानों का जो मैटर है वो खेत में काम के लिए गए हुए हैं, क्योंकि चुवाई का समय है, टाइम बहुत कम है, फसलें खराब हो रही है।
हम्म, हम्म,
इस चक्कर में धीरे धीरे जैसे आ रहे हैं, वोटिंग तो हो जाएगी, पोलिंग तो, पर टाइम लगेगा जी।
हम्म।
वो धीरे धीरे काम धंधा करके जैसे भी टाइम मिलता है उनको।
आपके गांव से माने अनुमानित लगभग कितना वोट आपके हिसाब से डल जाएगा शाम तक? 1800 वोट है,
लगभग हाँ, लगभग ये मानो जी सोलह सौ प्लस वोट पोल हो जाएगी।
मैक्सिमम वोट जो है पोल हो जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी।
आप वोट डालने के लिए आए हैं, खेत में गए थे पहले या खेत में जाएंगे वोट डालने के बाद?
खेत में जाके फिर आए हूँ।
अच्छा, एक बार आप जाके आए हैं। बहुत से लोग खेत में वोट डालकर भी गए, ये भी मैंने सुबह देखा था कई गांव में।
और है जी।
हाँ। तो खेती बाड़ी को लेकर आपका क्या कहना है कि लोग खेती को ज्यादा महत्व दे रहे हैं कि वोट को उतना महत्व दे रहे हैं?
अब मैं खेती संभालनी पड़े जी, वोटा नहीं संभालना पड़े सारा।
हाँ, दोनों चीजें देखिए, अपने उम्मीदवार को भी संभाल रहे हैं, वोट को भी संभाल रहे हैं, खेती बाड़ी को भी संभाल रहे हैं। इसके अलावा और भी कई लोग हैं, मैं प्रीति चाहूंगा एक एक करके थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। रूपाणा खुर्द की मैं बात कर रहा हूं, यहाँ पर मैंने जैसे बताया पहले कि जो लोग हैं वो सुबह वोट करके खेत में चले गए, कुछ लोग खेत में आ, काम करने के बाद वापस लौटे हैं, वोट डालने आ रहे हैं।
हम्म।
तो ये जो आ, लोगों की तादाद है ये बढ़ेगी, ये जैसे जैसे लोग जो खेत से काम करके लौटेंगे उनकी तादाद बढ़ेगी।
हम्म।
तो एक और यहाँ पर दूसरा बूथ है, क्योंकि यहाँ पर दो बूथ रोपाणा खुर्द में, वहां भी चाहूंगा कि रिंकू मेरे साथ आए, वहां की तस्वीर में दिखाना चाहूंगा कि इस वक्त जो है लोगों की संख्या कम क्यों नजर आ रही है। इसके पीछे बड़ा कारण यही है कि जो लोग हैं वो खेत में आ, काम करने गए हुए हैं, कुछ लोग सुबह वोट करके चले गए, तो वोट परसेंटेज अभी तेरह फीसदी होने के पीछे कारण यही है।
शमशेर जी, जानकारी ये भी है कि यहाँ के जो लोग पंजाब में रह रहे हैं या कामकाज वहाँ पर कर रहे हैं तो उनके लिए स्पेशल आज के लिए छुट्टी का ऐलान किया गया है कि वो आसानी से अपने यहाँ आकर अपने मत का इस्तेमाल करें, वोट डाल सके, तो उसका भी यहाँ पर असर वोट प्रतिशत पर पड़ेगा।
लेकिन शाम तक ऐसा माना जा रहा है कि मैक्सिमम बिल्कुल प्रीति, इसमें कोई शक नहीं है कि जो लोग इस इलाके के हैं, इस विधानसभा क्षेत्र के हैं, उन लोगों के लिए वोट डालने के लिए पूरी सुविधाएं जो है वो दी गई हैं। और एक और सिक्योरिटी को लेकर मैं बता दूं, या सुरक्षा व्यवस्था को लेकर चाक चौबंद इंतजामात हैं।
हम्म।
हम जगह जगह जिस बूथ पर जाते हैं, जिस गांव में जाते हैं, वहां मैंने देखा है कि थोड़ी देर बाद या आगे पीछे वहां पर जो पुलिस की गाड़ियां हैं, सुरक्षा बल का जो दस्ता है वो पहुंचता है और जायजा ले रहा है। और अहम बात यह है कि अब तक सब कुछ सामान्य चल रहा है। हम कई गाँव में पहुंचे हैं, अलग अलग गाँव के लोगों से बातचीत हमने की है, उनका यह कहना है कि हमारे आपस में जो प्यार प्रेम है वो बहुत बढ़िया है, हम किसी राजनेता के लिए आपस में लड़ेंगे नहीं। ये बड़ी बात है भाई साहब, आप लोगों का आपस में स्नेह प्यार प्रेम अच्छा है, बताइए क्या कहेंगे?
ठीक ठाक है।
बढ़िया, इनसे पूछेंगे। ये एकजुटता है गांव के लोगों में, नेताओं के लिए लोग लड़ते नहीं, अपना वोट जरूर डालने आ रहे हैं।
ये गांव की एकता का ये गांव की एकता है।
जी, गांव की एकता है, ये गांव की एकता। आप बताइए भाई साहब।
गांव की एकता है सर।
अच्छा, खेती बाड़ी करते क्या काम करते हैं?
खेती बाड़ी सर।
अभी खेत में जाकर आए हैं कि जाएंगे वोट डालकर?
ना आज तो यहीं है सारा दिन, यहीं पे है सारा दिन आज तो।
अच्छा, यहीं पे, यहीं पे जी।
हाँ जी, खेत में जाके अभी आए हैं जी वोट डालने।
हम्म।
हम्म।
गांव का नंबरदार जी।
जी नंबरदार जी, बताइए गांव में कैसा है भाईचारा?
शांतिपूर्ण है।
हाँ।
एक सभी लोग एक जगह बैठते हैं, कोई भेदभाव नहीं किसी का, Vote तो किसी को डाले, कोई इतराज नहीं है।
अच्छा। हम्म। ठीक है। तो खेती बाड़ी लोग ज्यादा कर रहे हैं, खेत में गए हुए हैं। शाम तक कितने लोग आ जाएंगे यहाँ?
सब पंद्रह सौ Vote भुगता ही जाएगा।
पंद्रह सौ सोलह सौ के आसपास लोग बात कर रहे हैं। आप बताइए, Vote की बात कर रहा हूँ, कितने Vote पोल हो जाएंगे यहाँ?
पंद्रह सौ साढ़े पंद्रह सौ Vote पोल हो जाएंगे।
पोल हो जाएंगे लगभग Vote, लोग Vote डालेंगे।
हाँ जी।
बाकी कुछ लोग बाहर भी हैं क्या आपके गांव के?
नहीं, बाहर थोड़े है, कोई पाँच पाँच दस Vote और ज़्यादा नहीं है।
बाकी सब लोग Vote डालेंगे। जी बताइए, Vote को लेके कितने Vote लोग, लोग Vote डाल देंगे और इस वक्त कितने लोग खेतों में हैं फिलहाल?
हाँ, आगे।
खेतों में तो कम से कम दो सौ के आदमी हो गए।
अच्छा, अभी 200 Vote. ये, हाँ। ये जो Vote है सुबह सुबह ज्यादा देखने को मिला कई गांव में। आपके गांव में क्या सीन था सुबह?
सुबह जल्द ज़्यादा ही था, अब खेत में गए हैं लोग।
हम्म, हम्म। जी आप बताइए।
बस जी डाल के खेत में जावा सरसों बीजने।
ये अहम बात है, खेत में जाएंगे। जी वैसा आप बताइए, सरसों बीजेंगे, कब, कपास चुगेंगे, आप क्या नरमे के लगे हुए हैं।
ना जी नरमे लग रहे हैं।
देखिए मैं प्रीति जैसे सुबह से एक बात बता रहा हूं कि लोग नरमा चुगाई को लेकर, सरसों के बिजाई को लेकर, खेती को लेकर बड़े जो है कॉन्शियस है, लेकिन उससे पहले ये भी कहना है कि Vote जरूर डालेंगे क्योंकि हमारा अधिकार है और इस अधिकार के बल पर ही अपने प्रतिनिधि को चुनेंगे। लेकिन प्रतिनिधि होगा कौन, इसको लेकर तो थोड़ा हमें इंतजार करना पड़ेगा। पर व्यवस्थाएं अच्छी हैं, बहुत बेहतर पोल हो रहा है, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल।
ये अहम बात है, जितने बूथों पर हम गए हैं हमारी टीम पहुंची है। प्रीति।
बिल्कुल शमशेर, नजर बनाए रखिए, आगे पल पल की अपडेट ऐलनाबाद से हम आपसे लेते रहेंगे। तो ऐलनाबाद में 9 बजे तक का जो Vote प्रतिशत है वो 13% रहा है और अभी वोटों की यहाँ पर परसेंट की जो हम बात कर रहे हैं वो कम इसलिए क्योंकि सुबह का वक्त है, किसानी खेती से लोग जुड़े हुए हैं और पहले।
देख रहे हैं khabarfast. तेज।